जय हिंद दोस्तों, मैं जेपी चौधरी और आप देख रहे हैं YouTube channel service to saving guide. Service to saving guide में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में सभी PWDs persons with disability यानी कि दिव्यांगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है जो कि Railway board की तरफ से निकलकर आ रही है। Railway board ने सभी मेल एक्सप्रेस गाड़ियों में जिनमें दिव्यांगजनों को रियायत पर यानी कि कंसेशनल रेट पर आरक्षित टिकटें बुक कराने की अनुमति दी है, उसके लिए आरक्षण कोटा तय कर दिया है, आरक्षण कोटा निर्धारित कर दिया है। इस वीडियो में आगे मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ कि अब दिव्यांगों को आ, किसी भी मेल या फिर एक्सप्रेस गाड़ियों में जिनमें उनके लिए रियायत दर पर आरक्षित टिकटें बुक करवाने की अनुमति दी गई है, तो कितने सीट किस श्रेणी में उनके लिए आरक्षित किया गया है। तो दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने अपने channel service to saving guide को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर ले और वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। तो आइए जानते हैं फटाफट कोटा के बारे में, यानी कि आरक्षित कोटा के बारे में किस श्रेणी में कितने सीट दिव्यांगजनों के लिए आरक्षित रखा गया है। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि यह विनिश्चय किया गया है कि उनके लिए उन मेल एक्सप्रेस गाड़ियों में जिनमें दिव्यांगजनों को रियायत पर आरक्षित टिकटें बुक कराने की अनुमति दी गई है, निम्नानुसार आरक्षण कोटा निर्धारित किया जाए। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि शयनयान श्रेणी में चार बर्थ यानी कि जो Sleeper क्लास है उसमें दिव्यांगों के लिए चार सीट रिजर्व्ड होगा, आरक्षित होगा, जिसमें दो नीचे का और दो बीच का होगा। उसी तरह तृतीय वातानुकूलित श्रेणी में यानी कि थर्ड एसी में दो बर्थ, टू berths दिव्यांगों के लिए आरक्षित रखा गया है, जिसमें एक नीचे का होगा और एक, एक बीच का होगा। और थ्री ई श्रेणी में दो बर्थ आरक्षित रखा गया है, एक नीचे का और एक बीच का। लेकिन उन गाड़ियों में जिनमें थ्री ए श्रेणी नहीं होती, केवल थ्री ई के कोच लगे होते हैं, यानी कि जिन ट्रेन में three A three A available नहीं होगा, सिर्फ थ्री ई अवेलेबल होगा, तो उसमें दो सीट यानी कि टू दो बर्थ दिव्यांगों के लिए अवेलेबल होगा, एक नीचे और एक बीच का। अब बात करते हैं गरीब रथ एक्सप्रेस गाड़ियों के एसएलआरडी कोच में पूरे किराए पर चार बर्थ दो नीचे और दो ऊपर की। जहाँ तक गरीब रथ की बात है तो एसएलआरडी कोच में चार बर्थ दिव्यांगों के लिए आरक्षित रहेगा, जिसमें दो नीचे का होगा और दो ऊपर का होगा। और फिफ्थ जो देख सकते हैं उन गाड़ियों में जिनमें आरक्षित द्वितीय सीटिंग यानी कि टू एस वातानुकूलित कुर्सीयान, जिसे आप चेयर कार कहते हैं, कहता है कि श्रेणियों के दो से अधिक कोच होते हैं उनमें दो सीटें, यानी किसी ट्रेन में टू एस या फिर जो AC chair car है अगर उसके दो से ज़्यादा कोच होते हैं तो उसमें दो सीट दिव्यांगों के लिए आरक्षित रहेगा। तो दोस्तों इस तरह से मेल एक्सप्रेस ट्रेन में दिव्यांगों के लिए सीट आरक्षित किया गया है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद।